मास स्पेक्ट्रोस्कोपी एक ऐसी टेक्निक के तौर पे जाना जाता है जिसमें किसी भी मॉलिक्यूल को उनके मास बाई चार्ज यानी एम बाई जेड रेशियो पे जो है वो सेपरेट किया जाता है। किसी भी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को मास के बेसिस पे यानी mass by charge mass by charge यानी एम बाई जेड रेशियो के तौर पे जो है रिप्रेजेंट किया जाता है। और ये माना जाता है कि जिसका एम बाई जेड रेशियो ज्यादा होगा वो धीरे मूव करेगा और जिसका एम बाई जेड रेशियो जो है वो कम होगा वो तेजी से मूव करेगा। बेसिक तौर पे प्रिंसिपल यही होता है कि एक मूविंग चार्ज पार्टिकल एक moving charge particle can be deflected by applying electric and magnetic field. एक जो मूविंग चार्ज पार्टिकल है उसको जो जेनेटिक इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू जो है हम बेसिक तौर पे can be deflected by the applying electric और मैग्नेटिक फील्ड। अभी जो चार्ज पार्टिकल होता है रिप्रेजेंट किया जाता है पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स ज्यादा डिफ्लेक्शन शो कर रहे हैं और ज्यादातर कंसिडरेशन के तौर पे हम पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस को कंसीडर कर रहे होते हैं। इन डिफ्लेक्शंस को मेजर किया जाता है और इन्हीं डिफ्लेक्शंस की मदद से जो है किसी मॉलिक्यूल का मास जो है वो डिटरमाइन किया जाता है। बेसिक तौर पे अगर हम रिप्रेजेंट करें तो कोई भी सैंपल सबसे पहले स्टेप जिसमें जाता है उसको हम आयोनाइजेशन बोलते हैं। किसी भी सैंपल को सबसे पहले आयोनाइज किया जाता है और आयोनाइज करने का फॉर्म में जब भी किसी पर्टिकुलर एटम से या मॉलिक्यूल से आयोनाइजेशन के प्रोसेस पे करेंगे तो उसमें एक बेसिक फिनोमिना होता है इलेक्ट्रॉन को नॉक ऑफ करके आयोनाइज करना। मतलब किसी मॉलिक्यूल या एटम से एक इलेक्ट्रॉन को नॉक ऑफ कर दीजिए, हटा दीजिए, तो कोई भी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल जो है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। इसका बेसिक फंडामेंटल यही है कि जैसे कार्बन के ऊपर छह प्रोटॉन और छह इलेक्ट्रॉन है, जब तक दोनों बराबर है नेट चार्ज जीरो होता है क्योंकि छह पॉजिटिव छह निगेटिव। अगर एक इलेक्ट्रॉन अगर इस कार्बन से निकाल दीजिए तो इसके पास छह प्रोटॉन लेकिन पांच इलेक्ट्रॉन बचेंगे, नेट चार्ज अब एक पॉजिटिव आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं किसी एटम से किसी मॉलिक्यूल से जब आप किसी एक इलेक्ट्रॉन को नॉक ऑफ करते हैं तो वो पर्टिकुलरली मॉलिक्यूल एक पॉजिटिव चार्ज की तरफ बिहेव करता है। आयोनाइजेशन करके हम एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को या किस जिस मॉलिक्यूल का मास हमें डिटरमाइन करना है उस कंपोनेंट को आयोनाइज करते हैं। उस आयोनाइज्ड कंपोनेंट को हम गैस फेज में ले आते हैं और उसके बाद उसको एक्सेलरेट करते हैं in the presence of electric field, मतलब हम उसका मूवमेंट कराते हैं। जो पार्टिकल बड़े साइज का होगा उसका मूवमेंट जो है वो धीरे धीरे होगा और जो पार्टिकल छोटे साइज का होगा उसका मूवमेंट ज्यादा होगा। और इसी वजह से हर एक पार्टिकल अपने मास के बेसिस पे सेलेक्ट कर दिया जाता है और उस मास के बेसिस पे जब सेपरेशन होता है तो उनको डिटेक्टर्स जो होते हैं डिटेक्ट करते हैं और एनालाइज करके जो है आपको रिजल्ट रिप्रेजेंट कर देते हैं। बेसिक तौर पे यही आपके पास चल रहा होता है। अगर देखें तो एक सैंपल इंट्रोडक्शन है जहां पे आप उसको आयोनाइजेशन कर रहे हैं, फिर उसको एनालाइज कर रहे हैं और फिर डिटेक्ट करने के बाद इस तरीके का मास स्पेक्ट्रम जनरेट हो जाता है। सवाल ये आता है कि जब ये मास स्पेक्ट्रम जनरेट हो रहा है, जो data as an output generate हो रहा होता है, इसकी स्टडी कैसे करनी हो।